railway वालों, क्या जिंदगी भर पटरियों पर बिताना चाहते हो? क्या तुम्हें नहीं लगता कि जो तुमने तीन साल लगातार मेहनत करी है, एक कमरे को दिया है पूरा तीन साल का अपना जीवन, अपने यार दोस्त छोड़ दिए, अपनी खुशियां छोड़ दी, अपना घूमना फिरना छोड़ दिया, और उसके एवज में तुम पूरी जिंदगी क्या पटरियों पर बिताना चाहते हो? क्या तुम नहीं चाहते कि तुम्हारी जिंदगी में भी एक अच्छा सा ऑफिस हो, वहां पर तुम बैठे हो, तुम्हारे दो तीन स्टार लगे हो, और कल को जब बच्चे तुम्हारे बड़े हो तो वो बच्चे कहें कि मुझे अपने पापा पे प्राउड है कि वो जीवन में उन्होंने वो पद हासिल करा जो कुछ ही लोगों के पास होता है। तो अगर आप ऐसा चाहते हो कि आपके जीवन में कुछ चेंजेस हो और एक अच्छा जीवन अगर आप जीना चाहते हो तो ये वैकेंसीज आपके लिए ही आई हैं। क्योंकि देखिए, जैसे ये वैकेंसी निकली तो हर बच्चे ने सबसे पहले क्या कहा, आप सोच भी नहीं सकते। सबसे पहले हर बच्चे की जुबान पर यही था कि अबे इन्होंने तो सिलेबस चेंज कर दिया, इन्होंने तो एग्जाम का पैटर्न ही चेंज कर दिया, पूरा पूरा पैटर्न railway वाला रख दिया। सभी बच्चों का, आप भी किसी से मिलोगे तो हर बच्चा जिस वैकेंसी की अभी बात करने वाला हूं, हर बच्चा आपसे यही कहेगा जो इस तैयारी को करता था कि यार इन्होंने तो railway के पैटर्न पर एग्जाम ले रहे हैं, यानी आपके लिए चांदी हो गई। जो बच्चा पहले से इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहा था उनके लिए कहीं ना कहीं दिक्कत होगी, बट जो भी railway की तैयारी कर रहा था, चाहे वो group d का हो, चाहे एनटीपीसी का हो, चाहे वो किसी भी एग्जाम की तैयारी करता था, आपको बहुत फायदा होने वाला है। आपके ही पैटर्न पर अब एग्जाम होने वाला है। कौन सा एग्जाम है इसकी बात करेंगे, परंतु देखिए हाँ, थोड़ा सा इस एग्जाम का नाम बड़ा है, दो तीन स्टार से आप समझ गए होंगे बड़ी चीज है, परंतु आपको घबराने की बात नहीं। आपने तीन साल दिए हैं। आज कोई बच्चा ग्रेजुएशन करता है, कॉलेज से निकला, बाहर आया, तैयारी करने बैठा, तीन महीने तैयारी करके आपको लगता है वो सिलेक्शन ले लेगा, जबकि एग्जाम की अगर बात करूं तो तीन से चार महीने में इसका पेपर हो जाएगा। तीन चार महीनों में कभी तैयारी नहीं होती। आपने तीन साल दिए हैं, आप हो वो बच्चा जिसे जॉब मिलेगी। और ये जॉब क्या है तो मेरे भाई मैं बात कर रहा हूं एसएससी सीजीएल की। अब आपको इसका नाम सुनकर ये लगेगा सर सीजीएल तो हमसे कभी नहीं हो पाएगा, क्योंकि देखिए आपको पहले लगता था, पर अब पैटर्न आपके जैसा हो गया। अभी मैं पैटर्न पर लेकर चलता हूं सारी चीज। कल पहली बार ऐसा हुआ है कि एसएससी सीजीएल का पैटर्न, एग्जाम लेने का तरीका और जो भी चीजें पूछी जाएंगी वो सारी चीजें चेंज हो चुकी हैं, वो सेम टू सेम आपके जैसा सिलेबस हो चुका है। उसके ऊपर आते हैं, बट उससे पहले मैं कुछ चीजें दिखाना चाहूंगा। ये बच्चा, इस बच्चे, ये बच्चा अभी हाल फिलहाल में हमने एक वो दिखाया था आपको, क्या कहते हैं, आ, एक इंटरव्यू दिखाया था। ये बच्चा आया था हमारे पास। इस बच्चे की अगर मैं बात करूं, इनका नाम है राजा मोदी। इनके नंबर पूरे के पूरे हैं, दो सौ में से दो सौ एक नंबर। ये नॉर्मलाइजेशन की वजह से एक्स्ट्रा हो जाते हैं। अच्छा, अगर आप बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेसी देते हो तो पूरे पूरे इन बच्चे के नंबर आए हैं। ये बच्चे ने भी आपकी तरह ही मुझसे तैयारी करते थे, बट इन्होंने सोच अलग रखी। इन्होंने सोचा कि बड़ा सोचा, नहीं मुझे तो इंस्पेक्टर बनना है, और ये बन गए। इसी तरह से ये बच्चे, इन्होंने डीएसपी हैं रैंक वन के साथ त्रिपुरा में। रैंक वन लाना बहुत आसान बात नहीं होती। देखिए एग्जाम क्वालिफाई करने तक डरते हो आप, ये भी हमारे स्टूडेंट है, इन्होंने भी आपकी तरह, दो आप में से ही एक बच्चे थे, बट इन्होंने सोच को बड़ा रखा। मैंने क्या कहा, सोच बड़ी रखी। आप में से ही हर बच्चा आगे बढ़ सकता है, परंतु सोच बड़ी, जिसे पटरियों तक रखनी है वो पटरियों तक रहेगा। बात बुरी लगेगी परंतु सच है, जो बड़ी सोच रखेगा वो बड़े लेवल पर पहुंचेगा। ये बच्चा आज सुबह सुबह मैसेज आया टुडे 9:52 एम पर फाइनल सिलेक्शन डन सर। मैंने कहा गजब मेरी जान, बहुत बढ़िया। ये लड़के का नाम अगर आप यहाँ देख सकते हो, आ, नीचे कर देता हूँ, यहाँ पर अभी इन्होंने कटिंग करके ऐसे लगा दिया, इस लड़के का नाम है, हाँ full name of the candidate Sagar Das, ठीक है, कैंडिडेट फादर नेम रतन दास। तो इन बच्चे का किसमें हुआ है, देखिए ये चीज़ आपको दिखाता हूँ, सब इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर लगे हैं ये। तो मेरा ये बच्चा भी तो है, ये भी आप में से एक है, ठीक है। ये बच्चा भूपेंद्र सिंह, रोल नंबर है 171195। अब आप देखो 171195, ये यूपीएसआई में लगे हैं, ये यूपीएसआई नहीं, ये आपका non technical popular category pay level 6, हाँ स्टेशन मास्टर, ये स्टेशन मास्टर में लगे हैं। इसी तरह से नितिन कुमार, ठीक है, ऊपर से थर्ड नेम, ऊपर से थर्ड नेम ये रहा, ये क्या लगे हैं, आ, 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 ये इनका एसआई में हुआ है, यूपीएसआई में, ठीक है। तो मेरे भाई हर ऐसा नहीं आप में से ही कोई ना कोई और कुछ ना कुछ बन रहा है, बस सोच आपको बड़ी करनी है। वही स्टूडेंट मेरा वो दो एक देखिए होता क्या है, पढ़ तो सब मुझसे ही रहे हैं, बट कोई मेरे भाई आप पूरे पूरे नंबर ला रहा है, सीजीएल में इंस्पेक्टर लग रहा है, कोई डीएसपी लग रहा है, कोई सब इंस्पेक्टर लग रहा है, और कोई पटरियों तक रह गया। तो मैं तो नहीं चाहूंगा मेरा कोई भी बच्चा अपने जीवन में इस लेवल तक ही रह जाए, क्योंकि देखिए एक गुरु का फर्ज क्या होता है कि उसका हर एक बच्चा एक अच्छा जीवन जिए, एक अच्छे लेवल तक पहुंचे। और मैं सिर्फ आपको एक मार्गदर्शन दे सकता हूं, मैं आपको एक रास्ता दिखा सकता हूं कि मेरे भाई ये रास्ता सही है। आप देखो आज मैं आपको सच बताऊं, आपका कोई यार दोस्त ग्रेजुएशन करके आएगा, उसे ये भी नहीं पता होगा कि कौन सी कौन सा मतलब कि चैप्टर आता है, कि क्या सिलेबस होता है, और वो थोड़े दिन बाद इंस्पेक्टर लग जाएगा। तो आप क्यों नहीं सेम टू सेम आपके सिलेबस पे सारी चीजें। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा, चीजें क्या क्या बदली हैं। पहले क्या होता था, मेंस में ना मैथ्स और इंग्लिश आती थी, बट अब रीजनिंग और जीएस भी आएगी, बहुत सारी चीजें बदल दी गई हैं। देखिए अगर मैं प्री की बात करूं, प्री में तो आप सभी पास हो जाओगे। प्री में पहले क्या होता था, पहले भी इसी तरह से पेपर आता था, ठीक है, और जैसा कि इस बार भी आने वाला है, बट पहले क्या होता था, आपको पास होना पड़ता था, बहुत हाई कट ऑफ जाती थी। इस बार क्वालिफाइंग है, सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है, यानी कि कुछ एक लिमिटेड नंबर होंगे और वही क्वालिफाइंग हर एक सेक्शन में करना है। जैसे आप समझ लीजिए मैथ्स, रीजनिंग, जीएस और आपका इंग्लिश, यही चारों सब्जेक्टों में 25 25 25 25 क्वेश्चन आते हैं। और उन 25 25 में से क्वालिफाई करने का मतलब है कि आपको पहली बात तो चारों सेक्शनों में पास होना पड़ेगा। पास होने के बाद क्वालिफाई का मतलब है इनके नंबर नहीं जुड़ेंगे आगे, बस आपको पास होना है, इनके नंबर नहीं जुड़ेंगे, यानी कि मैक्सिमम बच्चे क्वालिफाई कर जाएंगे। बहुत कोई 180 भी ले आया ना दोस्तों में से, तो उसका लाने का कोई फायदा नहीं है। आप सोचो कि उसने बहुत बड़ा तोप मार ली, परंतु हाँ हमारा मकसद है ज़्यादा ही नंबर लाएं जिससे कि हम ये पता लगा पाएं कि हमारी तैयारी अच्छी है। ऐसा थोड़ी कम नंबर ला के आप क्वालिफाई कर जाओ, उसका फायदा नहीं है, ठीक है। तो क्वालिफाइंग नेचर का ये आपका एग्जाम रहेगा, फर्स्ट फेज, फर्स्ट मतलब टायर 1, फिर उसके बाद टायर 2 होगा। इसके बाद पहले टायर 3 भी होता था, डिस्क्रिप्टिव टाइप का पेपर होता था, बट अब वो नहीं होगा, टायर 1 होगा। टायर 2 में सेक्शन होंगे, एक पेपर 1 होगा, पेपर 1 में मेरा सेक्शन 1, सेक्शन 2, सेक्शन 3 तक जाएंगे, ठीक है। अब आप एक सेकंड इसको थोड़ा सा नीचे लेकर चलते हैं, आ जाइए।
तो पेपर वन, पेपर वन हुआ, पहले टायर वन हो गया, टायर टू में पेपर वन, सेक्शन वन में आपके मैथ्स और रीजनिंग आएगी। देखिए मैथ और रीजनिंग सेम तीस क्वेश्चन तीस क्वेश्चन, ये कौन सा पैटर्न है जो आपके वाला है, सेम वही क्वेश्चन, वैसे ही क्वेश्चन उसी पैटर्न पे। जो भी एक्स्ट्रा चीजें और पढ़नी है वो सारी सारी आपको मैं मैथ्स के बाप कोर्स में पढ़ाऊंगा। Toptak पर जाओ, आज आज के लिए और आपके लिए टी थ्री हंड्रेड कोड का प्रबंध करा दिया। मैंने कहा भाई आज तो मुझे अपने वाले जो स्टूडेंट्स हैं इनको तैयारी, आप जुड़ो तो सही, आपको पढ़कर लगेगा यार कुछ ऐसा अलग नहीं है, और अलग है भी तो उसे राहुल सर ने इतने आसानी से हमें समझा दिया कि हम मैथ के बाजीगर हो गए। जो मैथ्स का बाप कोर्स है उसे ले लो चुपचाप, ठीक है। अगर आपको एसएससी का सीजीएल का स्पेशल मैथ्स बैच चाहिए तो वो भी वहां पर है हमारी ऐप पे, ठीक है। तो मैथ्स का बाप या मैथ्स का एसएससी सीजीएल का स्पेशल, ठीक है। बट दोनों ही का ही सिलेबस मैं दोनों का एक जैसा ही लेकर चलूंगा, क्योंकि आ, सबका सिलेबस आपका एक जैसा ही हो गया अब तो, है ना। तो मेरे भाई तीस क्वेश्चन मैथ्स के आएंगे, तीस क्वेश्चन रीजनिंग के आगे। आप कहोगे सर ये तो बहुत बढ़िया चीज़ है। अब आती है बात सेक्शन टू की, इंग्लिश के पैंतालीस क्वेश्चन आएंगे और मेरे भाई जीएस के पच्चीस क्वेश्चन आएंगे। अब आप कहोगे सर ये इंग्लिश में दिक्कत आएगी, तो देखिए इंग्लिश के ना हम पे इतने बड़े टीचर हैं, एक तो अनूप सर हैं, ठीक है, उसके अलावा एक हमारे पास मैम है, बहुत बड़ा नाम है उनका, जैसे आप अंदर जाओगे सुमन मैम, बहुत बड़ा, अपने आप में ही वो अलग लेवल के टीचर हैं। जाओ, उनका कोर्स है, उसको पढ़ने के बाद आपके जैसे बच्चों के लिए ही वो टीचर, मतलब वो टीचर इतने बड़े इसलिए ही बने क्योंकि उन्होंने आपके जैसे बच्चे पढ़ाए जिन्होंने कभी इंग्लिश को छूते नहीं थे, ऐसे बच्चों को ही उन्होंने इंग्लिश पढ़ाई है, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर, और देखिए आप इन तीन सेक्शनों में ज़्यादा नंबर लाओ ना जीएस में, पहले जीएस ही नहीं आती थी तो पता है कौन सा बच्चा पास हो जाता था जिसकी इंग्लिश अच्छी होती थी। इस बार जीएस आएगी, जीएस किसी को आती नहीं, वो आपको आती है। यहाँ जीत जाओगे, रीजनिंग भी आ रही है यहाँ पे तो, और मैथ भी आ रही है, तो आपका तो पूरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है ना इस बार। और फिर आएगा कंप्यूटर, पर कंप्यूटर के बीस क्वेश्चन आएंगे साठ नंबर के, पर यह भी क्वालिफाइंग नेचर है कि भाई हाँ कि एज एन एवरेज इसके नंबर नहीं जुड़ेंगे। क्वालिफाइंग नेचर का मतलब होता है आपको इसके नंबर एंड में जब आपकी टोटल मेरिट बनती है उसमें जुड़ेंगे नहीं, बट हाँ क्वालिफाई करना होगा, एक कट ऑफ इसकी बनेगी भाई इतने से ऊपर वाले नंबर बच्चे ही क्वालिफाई कर पा रहे हैं, ठीक है, इस तरह से। उसके बाद एक सेक्शन टू में टाइपिंग टेस्ट होगा पंद्रह मिनट का, क्वालिफाइंग नेचर का, इसके भी नंबर नहीं जुड़ेंगे, सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर, यानी सिर्फ और सिर्फ अगर आपकी जीत और हार तय करेंगे तो ये चार चीजें आपकी जीत और हार को तय करेंगे, जिसमें से तीस क्वेश्चन मैथ के तीन तीन नंबर के नब्बे मार्क्स, रीजनिंग के तीस क्वेश्चन तीन तीन नंबर के नब्बे मार्क्स, इंग्लिश के पैंतालीस क्वेश्चन तीन तीन मार्क्स के एक सौ पैंतीस नंबर, और जनरल अवेयरनेस के पच्चीस क्वेश्चन तीन तीन मार्क्स के पिचहत्तर नंबर। मुझे लगता है कि नब्बे नब्बे पिचहत्तर और एक सौ पैंतीस में से इंग्लिश बहुत सारी चीज़ें बहुत आसान आती है, अगर आप पढ़ोगे तो आपका हो जाएगा। बहुत ही अच्छे अच्छे टीचर हमारे Toptak ऐप पर हैं, सबसे जाइए रीजनिंग के भी बैच आज ही ले लीजिए, मैथ का भी जुड़ जाइए बैच के अंदर, ठीक है, इंग्लिश का भी और जीएस का भी, ठीक है। तो अपनी तैयारी को अगर देखो आज आपने ठान लिया कि यार हमने तीन साल की मेहनत करी है, ये तीन चीज़ तो आपने बेहतरीन बना ली है ना, मैथ्स रीजनिंग और जीएस, इंग्लिश पर और थोड़ा सा फोकस करो, और मैथ को थोड़ा सा और बेहतर करने के लिए मैथ का बाप कोर्स है जो मेरा, उसमें जुड़ जाओ। और आपके लिए आज आखिरी टी थ्री हंड्रेड वाला कोड भी मैंने यहाँ पे रख दिया। तो बच्चों देखो आपके लिए ही ये सारी चीज़ हो रही है, मैं आपको मोटिवेट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कल को आज से दो साल बाद आप में से कुछ बच्चे दो या तीन स्टार लेकर अलग एक रिस्पेक्टेड जॉब के साथ, और साथ ही साथ मेरे भाई एक सबसे जरूरी चीज जो आपको मैं बताना चाहूंगा, देखिए इस बार आज से पहले इतनी कभी भी वैकेंसीज नहीं निकली थी, इस बार बीस हज़ार वैकेंसी निकली। कितनी वैकेंसी निकली मेरे भाई? बीस हज़ार। पहले निकलती थी चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार। बीस हज़ार वैकेंसी निकली है। बीस हज़ार वैकेंसी अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और मेरे भाई फॉर्म शुरू हो चुके हैं, आप फॉर्म भर दीजिए। साथ ही साथ अगर आपकी लास्ट डेट की बात करूँ तो आठ दस दो हज़ार बाईस, यानी अगले महीने की आठ आठ तारीख लास्ट डेट है। अगर आपको एज की बात करूँ तो एज मेरे भाई अठारह साल हो जाने चाहिए। आप कब तक? एक एक दो हज़ार बाईस तक आपके अठारह साल हो जानी चाहिए। अगर हो तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो। तो जाइए इस फॉर्म को भरिए, फॉर्म निकल रखे हैं। आप किसी भी साइट पर जाओगे तो आप जाके फॉर्म भर सकते हो। और Toptak ऐप पर जाके किसी भी बैच में, किसी भी बैच में टी थ्री हंड्रेड कोड डालोगे तो आपको कोई भी बैच बहुत कम प्राइस में, मतलब थर्टी जो भी डिस्काउंट है उसके अलावा थर्टी परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट के साथ मिल जाएगा। तो आज ही ज्वाइन करें बैच को, क्योंकि सबसे मेन चीज़ क्या होती है कि आपको अपने आप को ना रेस्ट नहीं देना, दिमाग को बिल्कुल रेस्ट नहीं देना जब तक हम वहाँ ना पहुँच जाएं जो हमारी चाहते हैं। देखो सबकी चाहते हैं जैसी नहीं, कुछ बच्चे मैं बता रहा हूँ उनको ये लगेगा यार गुरुजी क्या फालतू की बात कर रहे हो, क्या फालतू की बात है, इनमें क्या फ़ायदा हमारा, हम तो इसी में खुश हैं। देखो अस्सी परसेंट, बीस परसेंट होते हैं जो अपने आप के इतिहास को बदलते हैं, जो अपने पूरे परिवार का जीवन बदल देते हैं, जो आने वाली पीढ़ी को बदल देते हैं। वो बीस परसेंट होते हैं जिनका गांव समाज में हल्ला होता है। वो बीस परसेंट मुझे आप में से चाहिए। वही बच्चा जो होता है जीवन में ना कुछ ऐसा करता है, जीवन में मृत्यु तो तय है, बट उससे पहले जो कर सके कर दो, क्योंकि नाम करना ही तो काम है मेरे भाई। तो बस अपने माँ बाप का अपना इतना बड़ा नाम कर दो कि कल को मतलब आपके बच्चे भी हों तो कहें कि वो मेरे पिताजी हैं। तो बच्चों जल्दी से ज्वाइन कर लें कोई भी बैच और साथ ही फॉर्म भर दें सबसे पहले। ओके बाय, लव you, जय हिंद, जय भारत। फिर मिलते हैं रात नौ बजे।